हाय दोस्तों, welcome back to my channel. आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो like, subscribe, शेयर प्लीज़ ज़रूर कर दीजिएगा एंड बेल आइकन की बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा दोस्तों। आइए तो आज हम लोग बनाते हैं आलू टमाटर की सब्जी, जो बच्चों के टिफ़िन के लिए भी आप लोग रख सकते हैं और घर में आप ग्रेवी और चावल, रोटी, पूड़ी, पराठा सभी से आप इंजॉय कर सकते हैं। तो पहले तो देखिए, ये मैंने आप लोगों को लगा के दिखाई है, ग्रेवी वाली सब्जी है। इसको चावल के साथ एंजॉय कीजिए दोस्तों और मेरी video पूरी वॉच कीजिएगा, आप लोग देखिएगा और एंजॉय कीजिएगा। और अगर मेरी video आप लोगों को अच्छी लगी प्लीज़ दोस्तों, तो प्लीज़ बना के ज़रूर देखिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखिएगा आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए दोस्तों, बहुत टेस्टी और बहुत डिलीशियस सब्जी बनी थी। सो आइए चलिए बनाते हैं अपनी भी सब्जी। आगे मेरी video में बने रहिएगा। इधर ले लिए मैंने बॉयल आलू, इनको छिलका इनका उतार लिया है। आगे ये मैंने एक प्याज ले लिया है, आप दो प्याज भी ले सकते हैं, तीन टमाटर, दो लहसुन की कलियाँ हैं और छः से सात हरी मिर्च है। आप मिर्च हरी कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी ले सकते हैं। अगर आप लाल ना ही डालें तो हरी यूज़ कर सकते हैं। मैंने दोनों डाली है इसलिए कम की है। मैंने चार मिर्चा कट की थी, बाकी उठा के रख दी थी। इधर एक प्याज कट किया मैंने, कुछ लंबा लंबा चॉप कर लिया था, कुछ महीन चॉप किया है। इधर अदरक के थोड़े टुकड़े हैं, छोटे छोटे चॉप कर लिए हैं। छोटा सा टुकड़ा मैंने लिया था, वो चॉप कर लिया था। इधर लहसुन मैंने चॉप कर लिया है। टमाटर को छील लेंगे, उसके बाद डालेंगे। पहले हम सब्जी अपनी छौंकते हैं। इधर डाल दिया है मैंने कढ़ाई में तेल। तो तेल अपना क्वांटिटी के हिसाब से डालिए, सब्जी आपको कितनी बनानी है उस हिसाब से सब्जी अच्छी बनानी है तो सरसों का तेल अगर लीजिएगा दोस्तों, सरसों का तेल या देसी घी में सौ छौंकिएगा, सब्जी बहुत टेस्टी बनती है। और मान लीजिए दोस्तों, अगर सरसों के तेल में आप बनाते हैं, सब्जी का स्वाद और बढ़ जाता है। इधर हमने जीरा और हींग डालने के बाद लहसुन डाल दिया है, हरी मिर्च डाल दी है। इधर प्याज हमने जो लंबा चॉप किया था और छोटा छोटा दोनों ही डालने हैं, लेकिन छोटा छोटा पहले डाल दिया मैंने, फिर लंबा ये डाला है। छोटा छोटा जो डाला था वो video मेरी स्किप हो गई थी। सो मैंने डाल के टमाटर डाल दिए हैं। टमाटर छील दिए थे, छिलका निकाल दिया था, तब डालिएगा दोस्तों, क्योंकि छिलका फिर मुंह में आता है। अगर ग्रेवी आप लोगों को अच्छी और गाढ़ी चाहिए तो टमाटर का छिलका उतार दीजिएगा। इधर इसमें नमक डाल दिया था ताकि टमाटर हमारे सॉफ्ट हो जाएं। हल्दी डालिए, मिर्चा डालिए, धनिया डालेंगे।
धनिया पाउडर एक से डेढ़ चम्मच भी डाल सकते हैं। धनिया जितना हो सके उतना डालिए अच्छा लगता है खाने में और डाइजेशन में भी फ़ायदा करता है। काला नमक डाला है, ये काला नमक वो है जो साबुत वाला जो होता है, वो पीसते हैं, वो मैंने डाला है। आप पिसा हुआ भी ले सकते हैं और नहीं भी अगर डालना है तो स्किप भी कर सकते हैं आप दोस्तों। हींग ज़रूर डालिएगा इसमें, जो कि मैंने पहले डाली थी फर्स्ट में तेल में, आप बाद में भी डाल सकते हैं। मसाले को थोड़ी देर ढक देंगे ताकि मसाला हमारा ऑयल रिलीज़ कर सके। ये देखिए ऑयल छोड़ दिया, मसाला भुन चुका है हमारा अच्छे से। अब इसको कस्तूरी मेथी के साथ थोड़ा सा मिला देंगे। कस्तूरी मेथी थोड़ा सा डालेंगे, आप डालना चाहें डाल सकते हैं, लेकिन सब्जी का टेस्ट बढ़ाने के लिए हम लोग डाल सकते हैं। सब्जी का सब्जी का टेस्ट और अच्छा अच्छी तरीके से उभर के आता है, खुशबू भी अच्छी आती कसूरी मेथी की। इधर मैंने धन, धनिया की डंडी ले ली, वो भी थोड़ी कट कर ली थी। पत्ते बाद में डेकोरेट के लिए रखेंगे, गार्निश के लिए रखेंगे। डंडियाँ डाल दी हैं। इधर आलू हमने फोड़ के इसमें महीन महीन चॉप करके डाल दिए हैं। ये देखिए, इस सब्जी को हम बता रहे थे बच्चों के टिफ़िन में आप रख सकते हैं, पूड़ी पराठे के साथ इंजॉय कर सकते हैं। ये हमारी सूखी सब्जी हो गई है। अब इसी में अगर हम थोड़ी देर थोड़ा सा मतलब अगर पानी डालेंगे, अगर हमें रनी बनानी है जो चावल के साथ आप खा सकते हैं, पूड़ी पराठे से भी अच्छी लगती है दोस्तों, लेकिन अगर टिफ़िन के लिए रखना है तो सूखी सब्जी हमारे लिए, बच्चों के लिए आप बना सकते हैं। उसके बाद आप पानी डाल के उसको पतली भी कर सकते हैं। ये देखिए, अब इसको ढक देंगे पाँच से सात मिनट के लिए, क्योंकि आलू हमारे बॉयल है, मसाला भी पका हुआ है, पानी को पकाना है। तो जो पानी है हमारा सब्जी के साथ अच्छे से मिल जाए तो पाँच से सात मिनट के लिए इसको अच्छे से हम पकाएंगे। पकने के बाद ये देखिए सब्जी का कलर देखिए दोस्तों, लोहे की कढ़ाई में बनाई है इसलिए काली है, लेकिन सब्जी सच बता रही हूँ दोस्तों इतनी टेस्टी बनी थी, एकदम टेस्ट इतना अच्छा आया था इसका सब्जी का कि आप लोग बना के देखिएगा। धनिया से गार, धनिया के पत्तों से गार्निश कीजिए इसको, एंजॉय कीजिए दोस्तों। आइए चलिए आप लोगों को खिलाते हैं। इसको चावल के साथ खाइए, पूड़ी पराठे के साथ खाइए। प्लीज़ दोस्तों like शेयर subscribe करना मत भूलिएगा दोस्तों, और इन्जॉय ज़रूर कीजिएगा। बनाइएगा तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा मुझे आप लोगों ने बनाई है मेरे तरीके से कि नहीं। प्लीज़ दोस्तों बना के देखिएगा, सिंपल तरीका है, कुछ भी तामझाम नहीं करना है। आलू तो दोस्तों हम लोग के फ्रिज में बॉयल किए रखे रहते हैं, बच्चों के लिए अक्सर ही हम लोग बॉयल कर लेते हैं, लेडीज़ को रखना पड़ता है क्योंकि स्कूल जाते हैं बच्चे। तो आपकी दो सब्जियां इसमें बन गई, एक सूखी भी और ग्रेवी वाली भी। आइए दोस्तों एंजॉय कीजिए। ये देखिए आप लोगों के लिए मैंने थाली लगाई है, खाइए दोस्तों, बताइए कैसी लगी है।
Thank you दोस्तों, बाय बाय दोस्तों।